नमस्कार दर्शकों, dharmik chamatkar में आप सभी का स्वागत है। और आज हम आप सभी को नवरात्रि के नौवें दिन की Maa Siddhidatri Ki Katha सुनाने वाले हैं। माँ सिद्धिदात्री का रूप अत्यंत ही दिव्य है। माँ का वाहन सिंह है। ये कमल पर भी आसीन होती हैं। इनकी चार भुजाएं हैं। दाहिने ओर के नीचे वाले हाथ में चक्र, ऊपर वाले हाथ में गदा और बाईं ओर के नीचे वाले हाथ में शंख और ऊपर वाले हाथ में कमल का फूल है। माँ सिद्धिदात्री को देवी सरस्वती का भी स्वरूप माना गया है। इन्हें बैगनी रंग अति प्रिय होता है। माँ सिद्धिदात्री की अनुकंपा से ही शिव जी का आधा शरीर देवी का हुआ और इन्हें अर्धनारीश्वर कहा गया। पौराणिक कथा के अनुसार भगवान शिव ने माँ सिद्धिदात्री की कठोर तपस्या कर आठों सिद्धियों को प्राप्त किया था। माँ सिद्धिदात्री की अनुकंपा से ही भगवान शिव का आधा शरीर देवी हो गया था और वह अर्धनारीश्वर कहलाए। माँ दुर्गा के नौ रूपों में ये रूप अत्यंत ही शक्तिशाली रूप है। कहा जाता है कि माँ दुर्गा का ये रूप सभी देवी देवताओं के तेज से प्रकट हुआ है। कथा में बताया गया है कि जब दैत्य महिषासुर के अत्याचारों से परेशान होकर सभी देवतागण भगवान शिव और भगवान विष्णु के पास पहुँचे, तब वहाँ मौजूद सभी देवतागण से एक तेज उत्पन्न हुआ और उसी तेज से एक दिव्य शक्ति का निर्माण हुआ, जिसे माँ सिद्धिदात्री कहा जाता है। आपको नवरात्रि के नौवें दिन की व्रत कथा कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और जय माता दी लिखना मत भूलिएगा। जय माता दी।